So hello and jai Hind everyone, this is Anshu. कैसे हो आप सभी? I think सभी सभी सुपर हो गए। वीडियो में बता दूं, आपका इंडियन कोस्ट गार्ड पे भाई मैथ सेक्शन मतलब वीक है या फिर नहीं पढ़े हो या लग रहा है कि क्या पढ़ें, या मैथ को लेके कुछ भी डाउट हो या आपका मैथ स्ट्रांग भी हो ना, तो लास्ट के जो कुछ डेज बचे हुए हैं इसमें आपके मैथ के कौन कौन से Topic है और मैथ के कौन कौन से Topic से क्वेश्चन आ सकते हैं ये बताने वाला हूँ। अब ये बोलोगे अंशु भाई तुम कौन होते हो बताने वाले, मतलब कुछ ऐसे होते हैं क्रॉस, मैं उनका जानता हूँ, ठीक है। तो मैं बताता हूँ यार, मैथमेटिक्स है यहाँ पे, और मैथमेटिक्स जैसे एयरफोर्स के एग्जाम पे जो क्वेश्चंस आते हैं तो ऐसा तो बता नहीं सकते, लेकिन है कि इसका जो ऑफिशियल पेपर है वो मैंने निकाला ऑफिशियल पेपर जो कोस्ट गार्ड ने दिया था ऑफिशियल वेबसाइट पे, और उसके बाद उसमें मैंने क्वेश्चन निकाले कि किस Topic से कितने क्वेश्चन आए हैं। अब देखो यहाँ पे टॉपिक्स ये सारे के सारे दिए हुए हैं, इतने सारे टॉपिक्स दिए हुए हैं यहाँ पे, अभी इतने नहीं खत्म होते, यहाँ पे जाके इतना नीचे से जाके ख़त्म होते हैं। लगभग मैं बोलूँ तो फुल यहाँ पर आपका अर्थमेटिक लिया हुआ है, लेकिन जब मैंने वो वाला देखा जाके चैप्टर, मतलब जो उनका ऑफिशियल वेबसाइट पे ट्वेंटी क्वेश्चन है, क्योंकि मैथ भाई सबसे बड़ा रोल प्ले करने वाला है डीबी पेपर में, ट्वेंटी नंबर का आएगा। तो मैंने जब जाके उसमें देखा तो हुआ क्या कि ट्वेंटी में से केवल जो क्वेश्चन है ना वो केवल केवल सिक्स और सेवन Topic से ही है। चलो मैं दिखाता हूँ कौन कौन से Topic होने वाले हैं। यहाँ पे बता दूँ तो भाई पूरी की पूरी आपकी मैथ है, अर्थमेटिक मैथ का कोई भी यहाँ पे ऐसा चैप्टर नहीं है जो ना लिया गया हो, सी I S I सबको यहाँ पे पिक किया गया है, ठीक है। तो अगर आप पूरा पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, बाकी मैं जो कुछ chapters बताऊँगा उनको अगर आप पढ़ोगे तो डेफिनेटली आपका मैथ वीक भी है तो भी आप कर जाओगे, ठीक है। और पढ़ने के लिए कुछ नहीं, आपको जो भी करना है सिंपल से यूट्यूब पर आओ, सर्च करो ट्रिगोनोमेट्री मैराथन क्लास, एक तीन चार घंटे क्लास मिल जाएगी, पूरा ट्रिगोनोमेट्री आपको आने लगेगा। उसके बाद आपको सेल्फ प्रैक्टिस कर लेना है, ठीक है। तो चलो पहले वो दिखा देता हूँ आपको। अभी कोस्ट गार्ड का ये मैंने ऑफिशियल पेपर डाउनलोड कर रखा है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब ऐसे ही करके फर्स्ट नंबर ये क्वेश्चन है, ये सिंप्लीफिकेशन का, आगे बढ़ते हैं यहाँ पे लास्ट नंबर की ओर, ट्वेंटी नंबर ये, ठीक है। यहाँ पे अब ये खत्म होने के बाद मैं टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन बता देता हूँ किस Topic से कितने क्वेश्चन है। इसका pdf मैं telegram channel Online Education पे फार जो मतलब कर दूंगा। आप में से जो भी लोग वहाँ पे नहीं ज्वाइन किए हो डेफिनेटली अपने telegram channel Online Education पे आ जाओ, वहाँ पे मैं क्विजेस कराता रहता हूँ आपको, वहाँ पे प्रैक्टिस होती रहती है, तो डेफिनेटली वहाँ पे आ जाओ, कोई दिक्कत का सीन नहीं है, ठीक है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हो। और सिंपल टेलीग्राम टेलीग्राम में जाकर Online Education ज्वाइन करो और सर्च हो जाओ, मतलब सर्च करो और ज्वाइन हो जाओ, ठीक है, सॉरी। अभी यहाँ पे क्या है, find the unit place of, इसका यूनिट प्लेस फाइंड आउट करना, कोई दिक्कत नहीं है। देखो या मैं इससे मैंने सिंप्लीफिकेशन वाली कैटेगरी पे रखा, मैं टोटल बताता हूँ किस क्वेश्चन कहाँ से कौन कौन से क्वेश्चन आया हुआ, ठीक है। अगला नंबर नंबर सीरीज का क्वेश्चन है, सेकेंड नंबर। अगला नंबर मैं बता देता हूँ जो पी एन क्यू थर्ड और फोर्थ नंबर है, ठीक है, ये दोनों के दोनों एवरेज से लिए हुए हैं, मतलब वो time and distance, time and distance से, देखो ट्रैवलिंग है, टाइम एंड डिस्टेंस से क्वेश्चन लिए हुए हैं, ठीक है। अब मैं बताऊंगा, मैंने ऑलरेडी लिख रखे हैं अपने रजिस्टर पर जस्ट बगल में कि कितने क्वेश्चन कहाँ से हैं। अगला क्वेश्चन बढ़ता है परसेंट का क्वेश्चन, देखो fifty percent A B C percent का क्वेश्चन, छठवां नंबर परसेंट का क्वेश्चन, सातवां नंबर आपका लाभ हानि वाला क्वेश्चन, इतने में खरीदता है इतने में बेचता है, तो ऐसा कुछ पूछा हुआ है। आठवां नंबर एवरेज का क्वेश्चन, देखो एवरेज के क्या क्वेश्चन हो गए, एवरेज का अच्छा ठीक है ठीक है, ये जो सातवां नंबर, हाँ ठीक है, ये जो सातवां और आठवां नंबर है ये दोनों के दोनों एवरेज से हैं। अगला बढ़ते हैं, यहाँ पे नौवां नंबर जो क्वेश्चन है ये आपका वर्क वाला है, ठीक है। टाइम एंड वर्क, वर्क कोई काम इतने दिनों में करता है, कोई काम इतने दिनों में करता है, दिन इतने दिनों में कौन सा काम करेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, ये आपका देखो यहाँ पे रेक्टेंगल ऑफ एरिया मीन्स आपका आ गया यहाँ पे मेंसुरेशन का क्वेश्चन, जबकि देखो यहाँ पे जो वर्क वाला क्वेश्चन है केवल केवल एक क्वेश्चन मिला है, ठीक है, मेंसुरेशन का एक क्वेश्चन मिला। आगे फिर से परसेंटेज का क्वेश्चन यहाँ पे इन्होंने दे दिया, परसेंटेज के तीन हो गए, ट्रिगोनोमेट्री का एक क्वेश्चन, ट्रिगोनोमेट्री का दो क्वेश्चन और ट्रिगोनोमेट्री का तीन क्वेश्चन, ठीक है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये वैसे यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे फिर से एक परसेंटेज का क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, A plus B plus C बराबर ये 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 नंबर सीरीज मान सकते हो सिंप्लीफिकेशन, ठीक है। उसका फिर से आपका नंबर सीरीज मान, मान सकते हो या सिंप्लीफिकेशन, अगला नंबर सीरीज मान सकते हो या सिंप्लीफिकेशन, अगला फिर से नंबर सीरीज या simplification, A plus three, A plus six, A plus nine and A plus twelve is equal to zero, then A is equal to A किसके बराबर होगा, ये सिंपल सा उसी कैटेगरी का आ जाता है नंबर सीरीज या सिंप्लीफिकेशन। बस ट्वेंटी क्वेश्चन हो गए। अब कौन कौन से Topic से कितने कितने क्वेश्चन है वो मैं यहाँ पे बताता हूँ। सिंप्लीफिकेशन से भाई तीन क्वेश्चन, सिंप्लीफिकेशन से तीन क्वेश्चन। अब आपको कौन सा Topic पढ़ना है भाई, सिंप्लीफिकेशन को तो बिल्कुल उड़ा देना है। दूसरा नंबर, नंबर सीरीज से दो क्वेश्चन। अब देखो पांच तो यहीं पे हो गए, ये दोनों Topic इजी भी होते हैं, आप कर जाओगे। अगला time and distance, time and distance से दो क्वेश्चन, टाइम एंड डिस्टेंस से दो क्वेश्चन। परसेंटेज और एवरेज, परसेंटेज जो प्रतिशत Topic है बहुत ईजी है भाई, और एवरेज भी बहुत ईजी है, ठीक है। मुझे लगता है एस आई सी आई थोड़ा सा दिक्कत करता होगा आपको, अगर मैं भी करता हूँ, नहीं तो वो भी आपको आता ही होगा। ये अर्थमेटिक तो ईजी होता है टेक्निकल वाले से, ठीक है। तो परसेंटेज जो होता है आपका और जो एवरेज होता है उनसे भी तीन तीन क्वेश्चन दोनों से आप न आप मिला लेना इसमें, ठीक है। तो टोटल आगे बढ़ते हैं, मेंसुरेशन से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, ट्रिगोनोमेट्री को और कर लेना। अभी मैं चार पांच Topic आपको बताता हूँ, पांच Topic. पहला नंबर सिंप्लीफिकेशन, दूसरा नंबर नंबर सीरीज, तीसरा नंबर परसेंटेज, चौथा नंबर आपका एवरेज और पांचवा नंबर आपका ट्रिगोनोमेट्री। अगर ये पांच Topic कर लोगे अकॉर्डिंग टू मतलब इनके ऑफिशियल सिलेबस के अनुसार, तो डेफिनेटली भाई कुछ ज़्यादा नहीं तो मैं बोलूँगा टेन प्लस स्कोर कर जाओगे, लेकिन भाई इतने में से काम नहीं होगा, तो आपको मेंसुरेशन भी करना होगा, मेंसुरेशन भी करना होगा। और मैं तो कहूँगा भाई अगर मतलब कम से कम आपको अगर टारगेट पैंतालीस तक तो जाना है, अगर साठ में पैंतालीस नंबर लाने हैं तो मेंसुरेशन Topic को पढ़ लेना। टाइम एंड वर्क Topic से भी एक क्वेश्चन आपको देखने को मिला है, बाकी कोई डिफिकल्ट नहीं है। एक बात और बताता हूँ आप सभी को, तो परीक्षा app वालों ने आप लोगों के लिए ट्वेंटी टेस्ट किए थे। अब है क्या एग्जाम भाई आपका ऑनलाइन होने वाला है, डेफिनेटली मैं उनको रिकमेंड करूंगा जो जीडी का पेपर देने वाले हो। भाई जीडी का पेपर दोगे थर्टी मिनट में फिफ्टी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, फिर पेपर में बैठे बैठे मतलब समझ भी नहीं पाओगे क्या हुआ, और टाइम ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि उसमें 25 तो मैथ का क्वेश्चन होगा और 25 फिजिक्स का क्वेश्चन होगा, फिर आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि आप टाइम ही नहीं मैनेज कर पाओगे। तो मैं कहूँगा भाई ये 20 टेस्ट है, आप डेली डेली दो दो लगाओ, आपका 10 दिन में ख़त्म हो जाएगा। और प्राइस भी कुछ ज़्यादा नहीं है, मतलब मात्र एक सौ उनचास रुपये में आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। और ऐसा भी नहीं है एक सौ उनचास में बीस टेस्ट मिल जाएंगे, दोबारा कभी बाई करोगे तो एक सौ दस रुपये में यहाँ पे जितने के टेस्ट हैं, ये मैंने ऑलरेडी बाई किए हैं कुछ दो तीन, उसके बाद ये जितने भी टेस्ट हैं, जैसे अभी मैं बाई करना चाहूँ तो मुझे केवल एक सौ दस रुपये देने पड़ेंगे और ये जितने भी टेस्ट हैं मिल जाएंगे। लेकिन सबसे पहले क्या करना होगा आपको, जैसे Coastguard Navik GD का बाई करना है तो सौ वाले ऑप्शन पे क्लिक करो, सौ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और उसके बाद यहाँ पे नीचे देखोगे तो यहाँ पे लिख के आ जाएगा अनलॉक कोर्स। अनलॉक कोर्स पे जैसे ही क्लिक करोगे तो वहाँ से आपको कूपन कोड का ऑप्शन मांगेगा। कूपन कोड का ऑप्शन मांगे तो आपको डालना है ओ एन एल आई, रुकना, अनलॉक कोर्स पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे आ जाएगा आपका कूपन कोड का ऑप्शन। तो आप ऑनलाइन, और भाई है क्या यहाँ पे आप दूसरों से कम्पीट करके देख सकते हो, पचासों हज़ार लड़के हैं उनके बीच में अगर आपका हज़ार के नीचे रैंक आ रहा है तब जाके आप सोचोगे कि हाँ हो सकता है, ठीक है। और उसके बाद उनमें निगेटिव मार्किंग है, इस पेपर में तो निगेटिव मार्किंग है नहीं, लेकिन सॉल्यूशन आपको फुल देखने को मिल जाएगा, किसी क्वेश्चन में कोई डाउट नहीं रहेगा, बोथ लैंग्वेज में क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, यही सारी की सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पे देखो आपका कूपन कोड का ऑप्शन आ गया। बेसिकली मेरा नेटवर्क थोड़ा सा ज़्यादा स्लो है, ठीक है, इस वजह से थोड़ा टाइम लग रहा है। अभी देखो मैंने को, कोड डाल दिया अपना ONLINED50। अब कोड डालने के बाद जस्ट सामने अप्लाई का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको इस अप्लाई पे क्लिक कर देना है। जैसे ही अप्लाई पे क्लिक करोगे तो आपका जो 299 प्राइस है इसका 149 हो जाएगा। अब ये क्यों नहीं हो रहा है, ये नेटवर्क मेरा बहुत स्लो है इस वजह से नहीं हो रहा है, क्योंकि मुझे अब वीडियो भी अपलोड करने के लिए कहीं बाहर जाना होगा। बाकी यही चीज़ें थी जो मुझे आपके साथ में शेयर करनी थी। बाकी आप यहाँ पे कंटिन्यू एंड पे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, पेटीएम जो भी हो आप उससे कर सकते हो पेमेंट और प्रैक्टिस कर सकते हो। कोई दिक्कतें आए तो मुझे कॉमेंट में जरूर बताना। बाकी thank you so much for watching this video, do share if you like it, otherwise कोई सीन नहीं है। टेक केयर एवरीवन, जय हिंद एंड ऑल द बेस्ट।